वेत अंसार में आपका एक बर फिर से स्वागत है दोस्तो आज हम अपने इस वीडियो में आपको बताएंगे गीता जैन्ती क्या है और इसके महतव और उदेशे के वारे में लेकिन दोस्तो उससे पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि हम आगे भी आपको ऐसे बहुत से रहसे में वीडियो दिखाते रहेंगे यह तो हम सभी जानते हैं कि बगवान श्री कृष्ण ही थे जिनोंने अर्जन को गीता का उपदेश दिया था बता दे कि इसी खास दिन को गीता जैनती के रूप में मनाय जाता है यानि कि श्रीमत भागवत गीता के जरम दिन के तोर पर इस दिन को हर जगा देखा जाता है तो दोस्तो आगे आगे आपको बताते हैं कब मनाई जाती है गीता जैनती दोस्तो यह शुकल एकदशी के दिन मनाई जाती है और इस विशेश दिन जो भी लोग विधी पूर्वग, पूजा, वैव, पुवास करते हैं उनको अपने जीवन से हर तरह के मोह से मोक्ष मिल जाता है यही एक वज़ा है कि इसका नाम मोक्ष दा भी रखा गया है दोस्तो आएए जानते हैं आगे गीता जैनती का उबेशें गीता जैनती का मुख्य देशें यह है कि गीता के उसन देश का हम अपनी जिंदिकी में किस तरह से पालंग करें और आगे बढ़ें साथ ही गीता का ग्यान हमें ढहर्य, दुख, लोग वे अग्यानता से जैसे कई नकारमत चीजों को बाहर निकालने की प्रेना देता है ध्यान रहे कि गीता सिर्फ एक ग्रंत नहीं एक संपून जीवन है साथ ही इसमें पुर्शार्थवे, कर्तव्य के पल्म की सीख भी मौजूद है दोस्तों इसी के साथ हम आपको बताने जा रहे हैं गीता के मैत्र के वारे में भगवद गीता के पठन पाठन, श्रवन एवं मनन चिंतन से हर किसी के जीवन में श्रेष्था के भाव आते हैं गीता केवल लाल कपड़े में बानकर और सजाकर घर में रखने के लिए नहीं होती बलकि उसे पढ़कर उसके संदेशों को आतमसाथ करने के लिए होती है यही नहीं गीता का चिंतन अज्यांता के चरण को हटा कर आतमज्यान के और प्रवरित करता है जान लेकि गीता बगवान की श्वास और भक्तों का विश्वास है दोस्तों आगे हम आपको बताने जा रहे हैं गीता कैसे है ज्यान का अद्वुद बंडा है हम सभी काम के नदीजें तुरंट चाहते हैं जो की बहुत गलत बात है भगवार ने खुद काहेगी देहरे के बिना अज्यान, दुख, मो, प्रोध, काम और लोब से निवृतियां नहीं मिलेंगी यह कहना गलत नहीं होगा कि गीता कल्युक के पापों का श्या करने का अद्वुद और अनुपम माध्यम है जिस किसी के जीवन में गीता का ग्यान नहीं है, वे पशु से भी बत रहते हैं आपकी जानकारी के लिए बता दे कि भक्ती बालेकाल से शुरू होनी चाहिए क्योंकि अंतिम समय में भगवान का नाम लेना बहुत ही कठिन हो जाता है दोस्तो हम आशा करते हैं हमारे इस वीडियो से भगवद गीता को लेकर के जानकारी आपको प्राप्त हुई होगी और उमीद करते हैं कि आप भी बताएगे गीता के महत्व को समझेंगे और उसका अनुशन भी जरूर करेंगे दोस्तो सुखी जीवन पाना चाते हैं तो गीता का अनुशन जरूर कीजेगा और अगर आपको भी सुखी जीवन की चाह है तो कमेंट में जैय श्रीकृष्ण जरूर लिखेगा और दोस्तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें अपना सुखा और अपना फीडबेक जरूर शेर करिएगा दोस्तो वीडियो गर आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक कमेंट और शेर जरूर करिएगा हम आपको आगे पी ऐसे रहसे में वीडियो दिखाते प्रेवाद